विद्याथी मित्रों नमस्कार स्वारत है आपके स्टेडी नोट्स पीजी यूटूब चैनल पर प्राइवेट और रिपीटर विद्याथियों के लिए इस बक्त की सबसे बड़ी घूषणा सक्षा मंत्री भूपेंदी जी द्वारा कर दी गई है अब घूषणा क्यों ही है साली जानकारी आपको इस वीडियो के माद्यम से मिलने वाली है तो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सस्क्राइब कर दें देखें विध्यातियों आप सभी को पता होगा लगबक सभी स्टेटों की रजल्ड घुसेत हो चुके हैं और लगबक सभी स्टेटों में स्कूल कालेज खुल चुके हैं लेकिन यहाँ पर गुजराद बोड बस एक अलग से ऐसा बोड बन गया है जिसने लगातार आपकी परीक्षाएं ली फिर इसके बाद आपका रजयल्ड खुसेत होगा तो इसको देखते होए यहाँ पर ऊपर से दवाव आया उन्होंने डारकली बोल दिया है कॉलेज बालों ने कि अगर परीक्षा का रिजेल जल्द नहीं दिया गया तो एड़ीशन में देरी हो जाएगी तो यहाँ पे कॉलेज के कुल्पतियों ने साफ साफ इसफ़ष्ट कर दिया है कोलेज किसी भी प्रकार का compromise नहीं करेगा, तो यहाँ पर बोर्ड जल्दे से जल्द अपना result जारी करे, ताकि विद्यार्थियों का admission हो सके, तो यहाँ पर जो प्रैल्थ वाले विद्यार्थि हैं, उनके लिए समस्या खड़ी हो सकती है, इसके अलावा जो 10 वाले विद्यार्थी हैं उनको भी 11 में आना है तो सभी विद्यार्थियों को समस्या का सामना करना पड़ रहा है इसको देखते हुए आपकी सिक्षा मंत्री ने घुसना कर दी है कि जो रजेल्ट होगा जैसा कि आपने देखा होगा हर एक स्टेट वोट का रजेल्ट नहीं आया तो इसी को देखते हुए आपके सक्षा मंत्री ने इस्पर्ष्ट कर दिया है आपका कोई कोश्चन हो या फिर डाउट या फिर किसी सवाल का कॉंसेप या बोट्स या फिर जैई नीट तो अब सबका सोल्यूसा ने सिर्फ अपना फिलो एप तो अपने डाउट का फोटू लेकर या फिर अपने कोश्चन को टाइप करके सब्मिट कर दे और फिलो आपको साट सेकेंड के अंदर इंडिया के टोप एक्सपर्ट से लाइप कोल पर कनेक्ट कर देगा आपकी क्याना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्ट पर क्लिक करके आज ही सेप को डाउनलोड करें और यदि आप मेरा रेफलर कोट जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यदि आप इसका यूज करेंगा तो आपको 10% डिसकाउंट भी मिलेगा कि बच्चे अपनी तरफ से संपूर्ण प्रयास करें और यहां पे अगर आप अ आने वाला है तो जो भी विद्यार थी चंता कर रहे थे कि हमारे जेल्ट बहर जाएगा तो आपको विल्कुल भी चंता करने की ज़रूद नहीं है आपका रेजल्ट बहुत अच्छा आने वाला है बस आपको पेपर में सब कुछ लिखके आना है अच्चे तरीके से जैसा लिखा जाता है तभी आपका रेजल्ट बेटर आपएगा तो आपको पेपर भी बहुत अच्छी तरीके से करना है बाकिस बार रेजल्ट बहुत अच्छा है